भारत के सामने कतर बेशक कई गुना छोटा दिखता है, लेकिन छोटे से कतर ने आठ भारतीयों को मौत की सजा सुना दी, जो भारत के लिए एक तगड़े झटके से कम नहीं है। जिन आठ लोगों को कतर की अदालत ने सजा सुनाई है उनके नाम हैं captain Navtej Singh Gill, captain Saurabh Vashisht, commander Purnendu Tiwari, captain Virendra Kumar Verma, commander Sugunakar Pakala, commander Sanjeev Gupta, commander Amit Nagpal और नौसैनिक रागेश। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कतर की एक कंपनी है दाहरा ग्लोबल टेक्नोलॉजीज, जिसका मालिक ओमान एयरफोर्स का एक रिटायर्ड अफसर है। दाहरा ग्लोबल्स रक्षा क्षेत्र से जुड़ी डील्स का काम करती है। गिरफ्तार आठ भारतीय इसी कंपनी में काम करते थे। कतर सरकार का ये फैसला इसलिए भी किसी अचंभे से कम नहीं है क्योंकि वह मिडिल ईस्ट में तमाम दिक्कतों के बावजूद महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। कतर की पहल से ही हमास ने बंधकों को छोड़ना शुरू किया। पहले भी तालिबान और दूसरे आतंकवादी संगठनों के बीच बातचीत करवाने में कतर की भूमिका रही। कतर इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि अमेरिका का वहां पर मिलिट्री बेस है। लेकिन कतर ने ये जानकारी भारत को नहीं दी कि आठ पूर्व नौसेना अफसरों को क्यों गिरफ्तार किया गया और सीधे ट्रायल चलाकर फांसी की सजा सुना दी। कतर सरकार के इस फैसले पर विदेश मंत्रालय ने कहा है, मौत की सजा के फैसले से हम गहरे सदमे में हैं। हम जजमेंट की डिटेलिंग का इंतजार कर रहे हैं। हम उन भारतीयों के परिवारों के सदस्यों और कानूनी टीमों के संपर्क में हैं। सभी विकल्पों पर विचार किया जा रहा है।
इस पे पहला विकल्प तो ये हो सकता है कि चूंकि वहाँ की ट्रायल कोर्ट ने ये सजा दी है तो वहाँ अपील फाइल कर सकते हैं। भारत सरकार आई सी जे में वियना कन्वेंशन के तहत जाके और आई सी जे से कुलभूषण जाधव के केस को प्रेसिडेंट की तरह देखते हुए एक सस्पेंशन का ऑर्डर आई सी जे से भी ले सकती है।
दूसरी तरफ उन आठ पूर्व नौसेना अफसरों के परिवार सकते में हैं जिन्हें मौत की सजा सुनाई गई है। उन्हीं में से एक का नाम है कमांडर पूर्णेंदु तिवारी, जिनकी बहन मध्य प्रदेश के ग्वालियर में रहती है, जो अपने भाई की सुरक्षित वापसी की उम्मीद लगाए हुए थी।
मतलब आपकी डायरेक्टली अभी एक भी बार बात नहीं हो पाई है?
हाँ, मेरी मद वो उनकी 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 मदर से बात हो पा रही है।
हम्म, बात हो पा रही है।
जी, जी। बस संडे के संडे बात हो पाती है।
तो बता संडे के साथ।
हाँ, और वो बोल रहे हैं कि जल्द से जल्द कोशिश करिए कि हम बाहर आएँ।
हम्म।
विपक्षी दलों ने भी सरकार के दखल देने और सभी आठ भारतीयों की रिहाई की मांग की है।
It's terribly uh, shocking and I, I must say unacceptable. I hope that the Indian government will take it up very strongly with the highest level of authorities in Qatar, and that as a result we will have some satisfactory outcome.
अब इस मामले को सुलझाने के लिए भारत सरकार की कोशिशें शुरू हो चुकी हैं और अब विदेश मंत्रालय कतर में भारतीयों की रिहाई के लिए कानूनी विकल्पों के अलावा राजनयिक रास्ते भी खोज रहा है।